माननीय प्रधानमंत्री जी के मूल मंत्र, घर पे रहो, स्वस्थ रहो, सुरक्षित रहो और जिम्मेदार बनिए और जिम्मेदार बनाइए से शुरू कर रहा हूँ। एक ज़रूरी सूचना है, राजस्थान की बॉर्डर रोड ट्रैफिक के लिए सील हुई है और यहाँ से राजस्थान जाने वाले लोगों के पास राजस्थान की किसी भी डिस्ट्रिक्ट में जाने के लिए वहाँ के जिलाधीश अथवा गृह विभाग की परमिशन ज़रूरी है। इसलिए मेरे सभी को अपील है कि राजस्थान जाने के लिए वहाँ के कलेक्टर के मंजूरी अथवा वहाँ के गृह विभाग के मंजूरी के बाद ही प्रवास शुरू करें। रेड जोन और ग्रीन जोन में आए हुए कंटेनमेंट एरिया में संपूर्ण लॉकडाउन और ऑरेंज और ग्रीन जोन में आंशिक छूट-छाट के बाद लॉकडाउन का अमल पुलिस के द्वारा करवाया जा रहा है। ये सारे प्रयास लोगों के हित के लिए हो रहे हैं। यह समझकर सभी नागरिक पुलिस कार्रवाई में सहयोग दें, ये बहुत ज़रूरी है। मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग को एक आदत की तरह जीवन शैली का हिस्सा बनाने पर ही संक्रमण से बचा जा सकेगा। इसलिए अनिवार्य कारणों से बाहर निकलने वाले सभी लोगों से मेरी अपील है कि मास्क का उपयोग करें और तमाम जगहों पर योग्य अंतर रखें। राजस्थान की लॉकडाउन भंग की जो घटनाएं ध्यान पे आ रही है, उस संदर्भ में पुलिस द्वारा गुना दर्ज करके आरोपियों को पकड़ा जा रहा है। नागरिक द्वारा 100 नंबर और पुलिस कंट्रोल रूम में दी जाने वाली ऐसी जानकारी के कारण पूरे राज्य में 72 शिकायतें दर्ज हुई हैं। लॉकडाउन भंग के उपरांत जिन लोगों को होम क्वारंटाइन किया गया है, उसके क्वारंटाइन भंग करने पर पुलिस कार्रवाई भी की जा रही है। बेहद आवश्यक है कि होम क्वारंटाइन में रखे गए लोग बाद में कोरोना से संक्रमित पाए जाते हैं, इसी वजह से होम क्वारंटाइन में रहना आवश्यक है और ये लोग अगर भंग करते हों तो भंग करने वालों पे कड़ी कार्रवाई की जा रही है।
प्रतिबंधित सेवाओं पर पुलिस नज़र रखी हुई है। यह कार्रवाई करते हुए कल राजकोट में दूध के कैन से गुटखे और तंबाकू मिले, जिनके ऊपर से कार्रवाई की गई और उन लोगों को पकड़ा गया। ऐसे ही कल नकली पास के साथ अमरेली में प्रवेश करते हुए दो लोगों को पकड़ा गया है। अधिकृत परमिट और पास के साथ ही अन्य जिले में प्रवेश किया जा सकता है। इसलिए मेरे आपके माध्यम से सभी को अपील है कि अगर एक ज़िले से दूसरे ज़िले जा रहे हैं तो वहाँ से पास निकलवाने के बाद ही प्रवास करें। कोरोना संक्रमण से समाज को बचाने के फ़र्ज में बहादुरी से डटी हुई पुलिस फोर्स में भी संक्रमण पाया गया है, लेकिन संक्रमित सभी पुलिसकर्मियों की तबीयत अच्छी है। बड़ी मात्रा में पुलिसकर्मी स्वस्थ होकर अस्पताल से डिस्चार्ज हुए हैं। अभी तक पूरे राज्य में सड़सठ पुलिसकर्मी कोरोना मुक्त होकर स्वस्थ हुए हैं। होम क्वारंटाइन हुए पुलिसकर्मियों में अब तक 601 कर्मी होम क्वारंटाइन से भी मुक्त हुए हैं। कल डिटेन किए गए वाहनों में से राज्य में कुल पाँच हज़ार आठ सौ छियासठ वाहन मुक्त किए गए हैं। अब तक कुल दो लाख तीन सौ पचहत्तर वाहन को छोड़ा जा चुका है। सोसाइटी में लगे सीसीटीवी भी चेक किए जा रहे हैं। राज्य में कल ऐसे 18 गुना दाखिल हुए हैं और 19 लोगों को पकड़ा गया है। अब तक ऐसे 606 गुना में आठ सौ बासठ लोगों को हिरासत में लिया गया है। लॉकडाउन के अमल पर पुलिस के द्वारा निरंतर ड्रोन, सीसीटीवी और एएनपीआर से भी नज़र रखी जा रही है। राज्य में कल ड्रोन की मदद से कुल एक सौ इक्यानवे गुना दर्ज किए गए हैं। अब तक ऐसे कुल ग्यारह हज़ार सात सौ तीन गुना दर्ज हुए हैं और इन गुना में इक्कीस हज़ार आठ सौ छप्पन लोगों को हिरासत में लिया गया है। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर कल अठहत्तर गुना दर्ज करके सत्तासी लोगों को हिरासत में लिया गया है। अब तक ऐसे कुल दो हज़ार सात सौ अठहत्तर गुना संपूर्ण राज्य में दर्ज किए गए हैं। अब ऐसे गुना में कुल तीन हज़ार नौ सौ आठ लोगों को हिरासत में लिया गया है। सोशल मीडिया मॉनिटरिंग के आधार पर गलत खबर या अफवाह के पंद्रह गुना दर्ज किए गए हैं। अब तक ऐसे सात सौ एक गुना में कुल एक हज़ार चार सौ इकतालीस लोगों को हिरासत में लिया गया है। कल सोशल मीडिया द्वारा अफवाह फैलाने पे पुलिस के द्वारा सोलह अकाउंट बंद किए गए हैं। अभी तक कुल छः सौ तिरसठ अकाउंट पुलिस के द्वारा बंद किए जा चुके हैं।
कल एएनपीआर के एनालिसिस के द्वारा 40 गुना और आज तक कुल एक हज़ार एक सौ सत्तावन गुना सत्तानवे गुना दर्ज किए गए हैं। कल वीडियोग्राफर की द्वारा किए गए शूटिंग के आधार पे कुल एक सौ तिरानवे गुना और आज तक ऐसे कुल 2875 गुना दर्ज किए गए हैं। कल प्रहरी जैसे खास वाहनों पर लगे कैमरों की मदद से सड़सठ गुना और अब तक ऐसे कुल नौ सौ पंचावन, पंचानवे गुना, नौ सौ पंचानवे गुना दर्ज किए गए हैं।